मैं जान और मेरे प्यारी मामा मैं जान और मेरे प्यारे बाबा दादी मा सीट मर्यम अकलमन भाई हमारी है प्यारी है स्वीट पैमली मैं जान और हूँ पाज साल का जानता गीत हूँ सारी ताल का जान बड़े शांदार तरीके से बेटिंग कर रहे हैं और पाकिस्तान को जीत के बिलकु करीब ले आए हैं अब एक आखरी गेन बाकी है और पाकिस्तान को चार रंज चाहिये मैच्च जीतने के लिए और जिस तरह जान बैटिंग कर रहे हैं, लग रहा है कि वो आज ये काम कर लेंगे बॉलर अब आखरी गेंट फैंक ने के लिए भागना शुरू हो चुका है जान बड़े मुहतात अंदाज से बैट को जमीन पर मार कर गेंट का इंतजार कर रहे हैं और ये देखें बॉलर ने गेंट की, जान ने बैट गुमाया, बॉल बैट पर आई और बॉल हवा में उड़ती हुई जा रही है बाउंडरी लाइन से भी उपर, उपर, उपर और ये छक्का जान, उप जाओ बेटा, देखो टाइम क्या हो गया है, और तुम अभी तक सो रहे हो जल्दी आजाओ बेटा, नाश्ता तयार है, वनना स्कूल से लेट हो जाओगे ओहो, मैं मैं अफ दा मैच बनने ही वाला था, और मुझे अम्मी जान ने उठा दिया रात को मैं पाकिस्तान का मैच देखते देखते सो गया, शायद इसलिए मैं खुआब मैं क्रिकेटर बना वा था मैंने सोच लिया है कि मैं क्रिकेट खेलूंगा और एक क्रिकेटर बनूंगा मगर जान, तुम तो फुटबॉलर बनना चाहते थे ना हाँ, पहले मैं फुटबॉलर बनना चाहता था लेकिन मैं अब क्रिकेटर बनना चाहता हूँ चलो टॉस करते हैं अरे वाव, पहली बेटिंग मेरी हर एक की बेटिंग मेरे से पहले आ गई इस तरह तो सारा दिन गुजर जाएगा मैं क्या फिल्डिंग ही करता रहूंगा जी नहीं, ऐसा नहीं हो सकता बारी बारी सबकी बारी आएगी जान, जान, गेन पकड़ो गेन पकड़ो जान मैंने एक और चोका लगा दिया मेरे बारी कब आएगी तुमनों कब से बैटिंग कर रहे हो गुडिया आउट होगी तो तुम्हारी बारी आएगी और वो कब आउट होगी जब तुम उसका कैज पकड़ लोगे मैं तो सर्फ क्रिकेट में बैटिंग करना चाहता था फिल्डिंग और बॉलिंग नहीं यह तो बहुत थिका देने वाला काम है खड़े रहो खड़े रहो और यह कोई हीरो वाला काम तो नहीं है जान जान कैज पकड़ो यह तो मुझे लग जाएगी अब क्या करूँ जान कैज पकड़ो वरना गुडिया जीट जाएगी जान तुमने तो आज बहुत अच्छे से खेला तुम्हे पता है आज के मैं आफ दिमेश तुम हो लेकिन मैंने तो बैटिंग की ही नहीं मगर तुमने आज का सबसे खास कैज पकड़ा है हाँ जान वाकई इतना मुश्किल कैज तो मैं भी नहीं पकड़ सकता था गुड जान तुमने तो बहुत अच्छा खेला गुडिया तुमने भी बहुत अच्छा खेला है अब हमने तुमसे क्रिकेट खेला सीख लिया है उस दिन मैंने सीखा के क्रिकेट में सिर्फ बैटिंग नहीं बलके और भी बहुत कुछ होता है और सिर्फ बैटिंग करने से हीदो नहीं बना जा सकता मैं गलत था कभी कबार एक कैश पकड़ने से भी हम हीरो बन सकते हैं फिल्लिंग बोरिंग और साथ ही थकाने वाला काम है मेरा कितना स्कोर रहा ये मैं आपको बाद में बताऊंगा क्योंकि अभी इस बुक में बहुत से पेज़ बाकी है क्योंकि अभी था सकता है